हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कैसे हम अपने एलिमेंट्स को अपने DataFrame में से एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम सीखेंगे डाटा फ्रेम्स में कैसे हम अपने एलिमेंट्स को एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है, और उसमें हम इंडेक्सिंग और स्लाइसिंग का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर क्या, क्या करते हैं, हम पहले वाली वीडियो से ही कंटिन्यू कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने नमपाई और पांडा पहले से इंपोर्ट कर रखा है। अब मैं एक नम रैंडम नंबर जनरेट करूँगा, तो यहाँ पर लिखूंगा random dot seed function use कर रहा हूँ मैं। यहाँ वन ज़ीरो वन से स्टार्ट कर रहा हूँ इसे। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक वेरिएबल बनाता हूँ रैंडम अपने DataFrame के लिए। तो यहाँ पर दूंगा पी डी डॉट, फिर देंगे DataFrame, और यहाँ पर मैं पास करूँगा सबसे पहले data is equal to N P dot, और यहाँ पर रैंडम नंबर जनरेट करूँगा। तो यहाँ लिखूंगा रैंडम और यहाँ पर लिखूंगा रैंड एन, और रैंड एन मतलब क्या है, रैंडम नंबर जनरेट होता है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से, ठीक है। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ सकते हैं आप कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है और कैसे अप्लाई होता है। और सेकंड चीज़ मुझे क्या देनी है, यहाँ पर इंडेक्सिंग देनी है, तो यहाँ पर दूंगा इंडेक्स, और यहाँ पर मैं देखिए इंडेक्स कैसे दे रहा हूँ, बी सी ई और एफ, और मैं इसको स्प्लिट करा लूँगा, तो स्प्लिट, और फिर मुझे देना पड़ेगा कॉलम, तो यहाँ दूंगा कॉलम्स, कॉलम्स की वैल्यू भी मैं स्प्लिट करवा लूँगा और इसका साइज थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, तो अच्छी क्वालिटी में देखिएगा वीडियो। तो यहाँ पर double quotations, value one, value two, value three, value four और वैल्यू फाइव। डॉट फंक्शन यूज़ करूँगा स्प्लिट का, ठीक है। अब इस DataFrame को चेक कर लेता हूँ, तो डी एफ लिखूंगा, तो यहाँ पर मुझे इस तरह से DataFrame मिल रहा है। कंट्रोल प्लस दबाता हूँ मैं, सही से दिखा आपको करके। इसके एलिमेंट को कैसे एक्सेस कर पाएंगे अभी देखते हैं, ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं इसमें। तो अगर देखिए मुझे सिर्फ जो कॉलम की वैल्यू चाहिए, ठीक है, तो वो मैं कैसे ले सकता हूँ, मैं लिखूंगा डी एफ स्क्वायर ब्रेसेस, फिर डबल कोटेशन, यहाँ लिखूंगा कॉलम का नेम जो कि हो गया वैल वन, और यहाँ इसको लिखूंगा तो यहाँ पर मुझे इसकी वैल्यूज़ यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। और यहाँ पर अगर मुझे सिर्फ इस कॉलम की कुछ रो, पर्टिकुलर रो चाहिए तो वो मैं कैसे दे सकता हूँ, उसके लिए मैं लिखूंगा यहाँ पर डी एफ, यहाँ स्क्वायर ब्रेसेस, फिर से स्क्वायर ब्रेसेस लगाऊंगा और यहाँ लिखूंगा वैल वन, फिर यहाँ पर स्क्वायर ब्रेसेस, और यहाँ पर मैं जैसे अगर मुझे रो बी का देखना है तो वो कैसे देख सकता हूँ, सिंपल है, काफ़ी सिंपल, बी डालना पड़ेगा और डी तक की वैल्यू देखना चाहता हूँ, बी से डी तक की वैल्यू, तो यहाँ पर फिर से बी कोलन डी स्लाइसिंग का यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया था, जब आप नंबर डालते हैं तो अलग आउटपुट आता है स्लाइसिंग में, और जब आप अल्फ़ाबेट डालते हैं, कैरेक्टर्स डालते हैं तो अलग आउटपुट आता है, क्योंकि इसमें डी इंक्लूड होगा, लेकिन नंबर्स में ऐसा नहीं होता है, ठीक है, और नंबर्स में एक्सक्लूड होता है। तो यहाँ पर इसको मैं रन करूँगा तो यहाँ पर देखिए मुझे वैल वन की बी से लेकर डी तक की वैल्यू मुझे मिल रही है, यहाँ पर ये इंक्लूड हो रखा है। और अगर मैं आपको इसी को नंबर के साथ चला के दिखाऊँ तो उस केस में कैसा होगा, यहाँ लिखता हूँ वेल वन और यहाँ पर स्क्वायर ब्रेसेस वन कोलन फोर लिया मैंने। तो यहाँ पर ए हमारा ज़ीरो पोजीशन पे था, बी हमारा वन पोजीशन पे, तो वन आया, फिर सी, फिर डी आया, ठीक है। फोर्थ पोजीशन वाला नहीं आया क्योंकि हमारे जैसे मैंने बताया नंबर आपका लास्ट वाला एक्सक्लूड हो जाता है। तो यहाँ पर कहेंगे D F double square braces, मैं दूंगा वैल्यू वन, ठीक है, और फिर मैं दूंगा यहाँ पर वैल्यू टू, ठीक है। इन दोनों की वैल्यू चाहिए मुझे, यहाँ पर ईजिली मेरे को मिल जाएगी वैल्यू वन और वैल्यू टू। और अगर मैं इसको वेरिएबल में सेव करा लूँ वैल्यू वन और वैल्यू टू को, तो वेरिएबल में यहाँ पर पास कर सकता हूँ इसके अंदर। तो मैंने एक नेम लिया वेरिएबल, और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसी को यहाँ पर से कॉपी कर लेता हूँ, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर लूँगा, ठीक है। ये वेरिएबल में हमारी वैल्यू आ गई। अब मैं वेरिएबल को पास कर सकता हूँ इसमें अपने डी एफ में, तो यहाँ पर लिखूँगा डी एफ और यहाँ पर वेरिएबल, ठीक है। तो यहाँ पर उससे भी हमारा आउटपुट जनरेट होकर आ जाएगा। और अगर आपको रोज़ चाहिए, ठीक है, तो रोज़ कैसे ले सकते हैं, तो रोज़ आप लिखेंगे टी एफ, ठीक है, फिर लिखेंगे स्क्वायर ब्रेसेस, फिर यहाँ पर डबल कोटेशन बी लिख रहा हूँ मैं, और बी से लेकर डी तक की वैल्यू चाहिए मुझे, या तो ई तक की वैल्यू चाहिए तो ई लिखूंगा यहाँ पर, और शिफ्ट एंटर दबाऊंगा तो बी सी डी ई की वैल्यू मिलेगी मुझे रोज़ की। और यहाँ पर मैं इस, इस यही चीज़ मैं इंडेक्सिंग से भी एक्सेस कर सकता हूँ। यहाँ पर डी एफ लिखूंगा, यहाँ पर लिखूंगा वन और कॉमा और फोर लिखूंगा, तो यहाँ हमारी रोज़ चलेगी। तो रोज़ आई हमारी वन से लेकर थ्री तक की, जैसे कि बी हमारा वन पोजीशन पे था, टू सी पोजीशन पे और थ्री पे था डी। और अगर मुझे सिर्फ ई वाली वैल्यू चाहिए तो वो कैसे ले सकता हूँ, तो आप सोच रहे हैं अगर मैं इस तरह से लिखता हूँ D F single quotation E, ठीक है, और इसको रन करूँ तो यहाँ पर मुझे एक एरर दिखाई देगा की एरर ई। आपको इस तरह से पास नहीं करना है, आपको लिखना है डी एफ और यहाँ पर इसका बेसिस डबल कोटेशन ई और फिर कोलन, इस तरह से लिखेंगे, तब आप सिर्फ ई एक पर्टिकुलर रो को एक्सेस कर पाएंगे। और अगर आपको ई रो की कॉलम थ्री या फोर की वैल्यू चाहिए तो वो आप कैसे एक्सेस कर पाएंगे, तो लिखेंगे डी एफ सिंगल कोटेशन, यहाँ लिखूंगा ई कोलन ई सेम जो पहले से लिखा था, फिर आप यहाँ पर लगाएंगे डबल स्क्वायर बेसिस और वेल फोर, ठीक है, इस और यहाँ पर मैंने ये डबल कोटेशन में नहीं लिखा, ठीक है। तो इसको रन करता हूँ मैं, तो यहाँ पर मुझे आउटपुट मिलेगा वैल्यू थ्री और वैल्यू फोर की रो ई की आउटपुट मेरे को यहाँ पर देखने को मिल गया। तो इस तरह से आप पर्टिकुलर एलिमेंट को भी एक्सेस कर सकते हैं, और तो इस तरीके से आप DataFrame में एक पर्टिकुलर एलिमेंट्स को एक्सेस कर सकते हैं इंडेक्सिंग और स्लाइसिंग का यूज़ करते हुए। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video. Good bye, take care.
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम तीनों जगह फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारी Playlists को जरूर चेक कीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पर वीडियो बना रखी है, जिसे देख के आप अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। Thank you watching, good bye, take care.